So hello and welcome back मेरे देश के प्यारे भविष्य 11th standard motion in a straight line. तो इस चैप्टर में बहुत कुछ किया है हमने। आज एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक करने वाले हैं जो ज़्यादातर पूछा जाता है, और मैं ऐसा कह दूँ कि ये आप ऑलरेडी पढ़ भी चुके हो नाइन्थ स्टैंडर्ड में। बिल्कुल आपने नाइन्थ स्टैंडर्ड में पढ़ा हुआ है और वही चीज़ आज वापस करने वाले हो। अब ये सोच रहे हो कि नाइन्थ स्टैंडर्ड पढ़ा है तो ठीक है, पढ़ा भी दो, कल क्या खाया था वो याद नहीं रहता, नाइन्थ में पढ़ा हुआ क्या तंबूरा याद रहेगा, यहाँ हमको टेंथ का याद नहीं है, है ना। कोई बात नहीं, नहीं याद है इसलिए तो वापस दिया, वापस से पढ़ेंगे, टेंशन काहे को लेते हो, मैं है ना, मैं कराएगा, चिंता नहीं। तो बच्चों अपन करने वाले हैं आज काइनेमेटिक इक्वेशंस की derivation, kinematic equations for uniform, समझ गए ना, यूनिफॉर्म एक्सिलरेटेड मोशन। तो यूनिफॉर्म एक्सेलरेटेड मोशन की काइनेमेटिक्स की इक्वेशंस अपन आज डिराइव करने वाले हैं। तो यूनिफॉर्म एक्सेलरेटेड मोशन कैसे पता चलता है अपन को? यूनिफॉर्म एक्सेलरेटेड मतलब एक्सेलरेशन कांस्टेंट होगा, है ना। और उसके लिए अपन ड्रॉ करने वाले हैं, थोड़ा इधर से ड्रॉ करते हैं, वेलोसिटी टाइम ग्राफ, ठीक है। वेलोसिटी टाइम ग्राफ, अगर आपका एक्सेलरेशन कांस्टेंट है तो वेलोसिटी टाइम ग्राफ कुछ ऐसा स्ट्रेट लाइन मिलता है, राइट। आप यहां से भी स्टार्ट कर सकते हो, आप यहां से भी स्टार्ट कर रहे हो, कर सकते हो, सॉरी मैं यहां से स्टार्ट कर रहा हूं। क्यों? इस एक्सिस पर हम दिखा रहे हैं t इन सेकेंड्स, इस एक्सिस पर हम दिखा रहे हैं velocity in metre per second. मैं इसे यहां से स्टार्ट कर रहा हूं, इसका मतलब यह हुआ कि t जीरो पर वेलोसिटी जीरो नहीं थी, वेलोसिटी की कुछ वैल्यू थी। ये हमारा जीरो जीरो है, राइट, ये ओरिजिन है। तो यहाँ पर हमारा t भी जीरो होता है इस पॉइंट पर, और इस पॉइंट पर v भी जीरो होता है, राइट। पर देखो t जीरो है, t तो यहीं से स्टार्ट होगा, लेकिन उस वक्त मैंने ये लाइन अगर यहाँ से स्टार्ट की होती, मतलब t जीरो पर मैं v जीरो लेता, राइट, लेकिन मैंने यहाँ से स्टार्ट किया, यहाँ पर वेलोसिटी थी मान लो v नॉट, ठीक है। जब टाइम आपका जीरो था उस टाइम आपकी वेलोसिटी थी v नॉट, क्लियर है। अच्छा, थोड़ी देर के बाद, थोड़ी देर के बाद टाइम हो गया टी टू, कितना टाइम हो गया टी टू, उस टाइम पर आपकी वेलोसिटी हो गई v two, sorry v, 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 final velocity v, clear है। टी टू क्यों लिख रहे हो भाई, टी लिख लो, है ना, काय को टी टू लिखने का, ये जीरो ही है, जीरो से टी टाइम बीता, जीरो पर वेलोसिटी थी वी नॉट, और जब टाइम टी हुआ तो वेलोसिटी हो गई वी, राइट। तो मुझे बताओ इस दोनों के बीच में वेलोसिटी में कितना चेंज आया है, v माइनस वी नॉट है क्या, ये वाला लेंथ कितना है आपका, ये t माइनस जीरो यानी कि t है क्या, लिख दूं मैं सबको, कलर कलर ले लो सब, देखो ये वाला लेंथ मेरा पूरा का पूरा टी है, ये वाला लेंथ मेरा v minus we not है। अब मैं ये सब क्यों निकाल रहा हूँ, क्योंकि इन सब का मुझे काम लगने वाला है, ठीक है। कैसे बता देता हूँ, चलो वो भी बता देता हूँ। यार ये टेढ़ा सा लग रहा है ना, मज़ा नहीं आ रहा है इसमें, फिर टेढ़ा हो रहा है, ठीक है। अब थोड़ा सा सीधा है पहले के मुकाबले, है ना। अच्छा, अब तीन इक्वेशंस हैं काइनेमेटिक्स की जो नाइन्थ में पढ़ी थी हमने, वो है, एक है v equals to v naught plus A T, एक है x equals to v naught t plus half a t square, और एक है two a x equals to v square minus v naught square. ये तीन इक्वेशंस हमको डिराइव करनी है, ठीक है। सबसे पहले बात करेंगे अपन इस वाले इक्वेशन की, पहली इक्वेशन की। ये कैसे आएगा, इसके लिए अपन निकालेंगे एक्सीलरेशन, ठीक है। पहली इक्वेशन में acceleration a is equals to होता है slope of VT graph. VT graph का जो स्लोप होता है वो आपको एक्सेलरेशन देता है, मैंने बताया था ना। एक्सटी ग्राफ का स्लोप आपको वेलोसिटी देता है और वीटी ग्राफ का स्लोप आपको एक्सेलरेशन देता है। स्लोप कैसे निकालते हैं, यही है मेरा ग्राफ का कर्व, ठीक है। इसका स्लोप कैसे निकालोगे आप, तो स्लोप निकालने के लिए क्या करना पड़ेगा, यहां से स्टार्ट हो रहा है, यहां पर खत्म हो रही है लाइन, है ना। तो इसका स्लोप कैसे मिलाओगे, this minus this, ये दोनों, है ना, मतलब इस वाले एक्सिस का फाइनल माइनस इनिशियल अपॉन इस वाले एक्सिस का फाइनल माइनस इनिशियल, ठीक है। तो एक्सेलरेशन इक्वल्स टू हो जाएगा आपका इस एक्सिस का पहले वाई वाले एक्सिस का, वाई वाले एक्सिस में आपने वी दिखाया हुआ है, राइट, तो v minus v zero final minus initial upon x वाली एक्सिस पे क्या दिखा आपने टाइम, तो t minus zero. तो एक्सेलरेशन इक्वल्स टू हो गया v minus v naught upon t, ये यहां जाएगा तो ए टी हो जाएगा, है ना। तो v equals to यहां से मिल जाएगा आपको v naught plus A T. ये आपकी पहली इक्वेशन आ गई। हालांकि आप इसको डायरेक्टली भी लिख सकते थे, पर कोई बात नहीं, मैंने सोचा थोड़ा सा होशियारी मार लेते हैं अपन, एक्स्ट्रा कर ही लेते हैं। तो एक्सिलरेशन, सॉरी, एक इक्वेशन मिल गई v equals to v naught plus A T. मैं इसको थोड़ा साइड में लिख देता हूँ, ये मेरे काम का है, इसका नाम है इक्वेशन वन, इसलिए मैं इसको यहाँ पे भी लिख देता हूँ वन, ठीक है, क्योंकि अब मेरे को इसे मिटाना पड़ेगा ना भाई, मेरे को और भी चीज़ें लिखनी है, समझ रहे हो क्या, पक्का? लाओ भैया चलो इसको मिटाओ, ओके।
अब आपको क्या चाहिए? आपने एक बार वेलोसिटी, एक्सेलरेशन और टाइम का रिलेशन निकाल लिया। अब आपको डिस्प्लेसमेंट चाहिए। क्या चाहिए? डिस्प्लेसमेंट चाहिए, मतलब कि आपका ऑब्जेक्ट, ठीक है, जीरो टाइम पर उसकी वेलोसिटी थी we not, T time पर उसकी वेलोसिटी हो गई वी, तो इस दौरान we not से वी तक उसकी जो वेलोसिटी हुई उस दौरान उसने कुछ डिस्प्लेसमेंट भी किया होगा, वो डिस्प्लेसमेंट चाहिए मुझे, ठीक है। क्या चाहिए? वो डिस्प्लेसमेंट चाहिए। तो डिस्प्लेसमेंट इक्वल्स टू क्या होता है, मैंने लास्ट वीडियो में ग्राफ वाले में सब कुछ समझाया था। जिसने ग्राफ का वीडियो नहीं देखा वो पहले वीडियो देखो ग्राफ का, फिर इसको करो, तो क्लियरली सब कुछ समझ में आएगा। और साथ ही साथ सिर्फ इसी टॉपिक के लिए नहीं, ग्राफ का वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है, मैंने पहले ही बता दिया था, टॉपिक में भी मैंने लिख के रखा है, जे डबल ई नीट सभी के लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो डिस्प्लेसमेंट की, और अभी आने वाले न्यूमेरिकल्स भी हमारे चैप्टर में कई न्यूमेरिकल्स आएंगे अभी एक्सरसाइज में, वो भी ग्राफ से रिलेटेड है, तो ग्राफ समझ में आना चाहिए। चलो तो अपन छोड़ते हैं, उसके बाद यहाँ पे करते हैं। डिस्प्लेसमेंट इक्वल्स टू क्या है हमारा, एरिया अंडर the curve, बताया था ना मैंने, एरिया अंडर वीटी कर्व है ना। तो एरिया किसका, वीटी कर्व का, ये वीटी कर्व है ना, ये वाला, इसके अंडर का एरिया, नीचे का एरिया, ऊपर का नहीं, हाँ नीचे का एरिया। कैसे मिलेगा इसके नीचे का एरिया, ये, ये पूरा है, ठीक है, ये पूरा एरिया ये चाहिए अपन को, ठीक है। ये एरिया अपन कैसे निकालेंगे, इसको अपन दो पार्ट्स में डिवाइड कर लेते हैं इस पूरे शेप को दो पार्ट्स में। एक तो ये ट्रायंगल हमारा, ठीक है, इस ट्रायंगल का एरिया निकालेंगे और फिर इस रेक्टेंगल का एरिया निकालेंगे अपन, है ना। ट्रायंगल रेक्टेंगल का एरिया अपन ऐड कर देंगे, अपन को मिल जाएगा डिस्प्लेसमेंट, ठीक है। तो इसके लिए अपन को चाहिए डिस्प्लेसमेंट, यानी कि x equals to area under VT curve, यानी कि एरिया ऑफ, नाम दे दूं क्या इसको, नाम दे दे, चलो ये ओरिजिन वाला मेरा, चलो भाई इसको भी अलग कलर में नाम दो, ओ ए बी सी, और इसको नाम दे दो यार, अच्छा इधर सी दे दो, इधर डी दे दो, ओ ए बी डी, ठीक है, equals to area of O A B D. अब ओ ए बी डी का एरिया आपको कैसे मिलेगा, मैंने बताया दो पार्ट्स में डिवाइड किया हमने, एक तो ये ट्रायंगल और एक तो ये रेक्टेंगल, है ना। तो वो क्या होगा, area of triangle A B C plus area of quadrilateral A C D O, अकड़ो, ठीक है। ट्रायंगल के एरिया का फॉर्मूला होता है हाफ बेस इंटू हाइट, तो half base into height, base क्या है बी ए सी, है ना, बेस ए सी और हाइट क्या है बी सी। मैं थोड़ा लंबा करा रहा हूँ ताकि आपको समझने में प्रॉब्लम ना हो, वैसे मैं शॉर्ट में भी करा सकता था काफ़ी, चलो ठीक है कोई बात नहीं। अब रेक्टेंगल का एरिया लेंथ इंटू ब्रेड्थ होता है, तो ये लेंथ इंटू ये ब्रेड्थ है ना, लेंथ कितना है ओडी इंटू ब्रेड्थ कितना है आपका, सी डी। अरे ये भी ले सकते थे, लेंथ में ये भी ले सकते थे, ब्रेड्थ में भी ले सकते थे, चलता है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, टेंशन मत लो। Okay, half of A C, A C की वैल्यू कैसे निकालोगे, ये है ना आपका ए सी, ये ए सी किसके बराबर है, ओ डी के बराबर है। कैसे था ये बताया ना मैंने, इसका लेंथ लिखा हुआ है, टी लिखा हुआ है ना, टी। बी सी चाहिए आपको, बी सी ये रहा, इसका लेंथ इसके बराबर होगा, वी माइनस we not है ये वाला लेंथ है ना, तो यहाँ बी सी की जगह वी माइनस we not लिख दिया हमने, प्लस ओ डी, ओ डी कितना है भाई, ये रहा ओ डी, ये टी ही है। सी डी कितना है, सी डी इसके बराबर है, ये माइनस ये है ना, तो यहाँ पर वैल्यू कितनी है वी नॉट और यहाँ पर है जीरो, तो ये वाला लेंथ होगा आपका वी नॉट माइनस जीरो, यानी कि वी नॉट ही होगा ये लेंथ, ठीक है, फाइन। अच्छा ये वाला मैं आगे लिख देता हूँ, V naught T plus half, इसको भी लिख देता हूँ V minus V naught times T, चलेगा ना, इसको थोड़ा अरेंज कर दिया, आगे पीछे लिख दिया खाली, और ये इसको और इसको इधर लिख दिया, कोई प्रॉब्लम नहीं है ना। क्यों लिख दिया यार, थोड़ा सा सिस्टमेटिक करने के लिए, थोड़ा सा अच्छा लगे, बाकी कुछ नहीं है, ऐसा चलेगा, वैसा भी लिखा था तो चलता, कोई प्रॉब्लम नहीं था। अब देखो ये वी नॉट टी ऐसे ही है, अब प्लस हाफ, एक चीज नोटिस करो, ये वी माइनस वी नॉट की वैल्यू मिल जाएगी हमको कहाँ से, ऊपर वाले में से, वन में से। देखो यहाँ वन में से आप v माइनस वी नॉट की वैल्यू ए टी लिख सकते हो क्या, ये इधर ले लोगे तो ए टी मिल जाएगा ना, तो जहां आपका v माइनस वी नॉट है मैं वहां पर ए टी लिख दूं क्या, है ना, चलेगा ना। एक तो टी था ही, v माइनस वी नॉट को मैंने ए टी लिख दिया, तो ये हो गया आपका v naught T plus half A T square, ये दूसरी इक्वेशन मिल गई आपको। इसको भी लिख लो इधर ऊपर, x equals to V naught T plus half A T square, ये दूसरी इक्वेशन मिल गई। एक चीज और कर सकते हैं हम, अच्छा अब अपन तीसरी इक्वेशन निकालेंगे। तीसरी इक्वेशन निकालने के लिए दो मेथड्स हैं हमारे पास, ठीक है। एक तरीका यह है कि अपन फिर से एरिया ही निकालें, क्योंकि उसमें भी डिस्प्लेसमेंट आने वाला है। मैंने बताया था ना, इक्वेशन क्या थी, देखो two A X equals to V square minus V naught square, ठीक है। तो एक तो डायरेक्टली एक्सेलरेशन वाली है हमारी, v equals to V naught plus A T, मैंने बताया स्लोप करके निकाल लो। फिर बाकी दो इक्वेशंस के लिए आप डिस्प्लेसमेंट निकालने की कोशिश करो, ठीक है। एक में डिस्प्लेसमेंट ये एरिया, ठीक है, दूसरे में भी डिस्प्लेसमेंट इस एरिया की मदद से निकाल सकते हो, उसमें आप ये ट्रेपेजियम ले सकते हो, मैं उस साइड में करके बता दूंगा आपको थोड़ा सा, लेकिन जो टेक्स्ट बुक में किया है पहले मैं वो कर देता हूँ, ठीक है, फिर उसका दूसरा वाला बताऊंगा, ओके। तो फिर से अपन निकालेंगे क्या, डिस्प्लेसमेंट, फिर से वही चीज डिस्प्लेसमेंट इक्वल्स टू, या फिर से क्या लिखूं, एरिया अंडर द कर्व ही होगा ना, नहीं सॉरी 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 सॉरी, पहले टेक्स्ट बुक वाला कर रहे हैं ना हम लोग, ओके। तो displacement equals to Average velocity into time भी होता है, ठीक है, एवरेज वेलोसिटी इंटू टाइम होता है। तो डिस्प्लेसमेंट आपका x है, एवरेज वेलोसिटी होगा आपका v plus v naught upon two into t. अब ये इक्वेशन सिर्फ तभी सही होगी, ठीक है, ये साइड में लिख लो कि v plus v naught by two, sorry v plus v naught by two is equals to average velocity सिर्फ, सिर्फ तब होगा व्हेन, अच्छा सिर्फ a इक्वल्स टू कांस्टेंट पर होगा, ठीक है, पर होगा, समझे। जब एक्सेलरेशन कांस्टेंट हो यानी कि यूनिफॉर्म एक्सेलरेटेड मोशन हो, सिर्फ उस केस में आप एवरेज वेलोसिटी को एक वेलोसिटी प्लस दो वेलोसिटी डिवाइड बाई टू कर सकते हो, दोनों वेलोसिटी को सम करके टू से डिवाइड कर दोगे तो एवरेज मिल जाएगा, लेकिन सिर्फ इस केस में। अदरवाइज एवरेज वेलोसिटी का फॉर्मूला क्या है, टोटल डिस्प्लेसमेंट यानी कि नेट डिस्प्लेसमेंट है ना अपॉन नेट टाइम टेकन, ये फॉर्मूला है एवरेज वेलोसिटी का, ठीक है। किसी भी एवरेज वेलोसिटी को हम इसी तरह से निकालते हैं, ठीक है, उसमें इस तरह से नहीं निकालते हैं किसी भी, हाँ सॉरी, अगर एवरेज वेलोसिटी इस तरह से निकालना है तो उसके लिए एक कंडीशन होनी चाहिए कि कांस्टेंट एक्सेलरेशन यानी कि यूनिफॉर्म एक्सेलरेटेड मोशन हो तो ही ये चलेगा, अदरवाइज नहीं चलेगा। तो ये तो वैसे ही यूनिफॉर्म एक्सेलरेटेड मोशन की बात कर रहे हैं हम, है ना, तो ये चल जाएगा यहाँ पर, ओके फाइन। अच्छा, तो x equals to v plus v naught by two है, तो ये हम ऐसे ही रख देते हैं यहाँ पर। इस बार t की वैल्यू ले लेते हैं अपन वन में से, t की वैल्यू कहाँ से ले लेते हैं अपन, वन में से। देखो कैसे मिलेगा, ये v not यहाँ ले जाके माइनस कर दूं, v minus v naught equals to A T था, थोड़ी देर पहले किया था। अब ये a नीचे ले लो तो ये इक्वल्स टू आपका t हो जाएगा, है ना, तो t का वैल्यू ये मिल जाएगा। दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है आपको कैमरे में, दिख रहा है? हाँ चलो बाल बाल बच गया, थोड़ा सा दिख रहा है, ठीक है। तो ये t की वैल्यू ये मिल जाएगी आपको। तो जहां t है मैं वहां लिख दे रहा हूं v minus v naught upon a, ठीक है। क्या लिख दोगे ये, t equals to v minus v naught upon a कहां से आया, फ्रॉम वन में से ले लिया मैंने इसको, ठीक है। रीजन में लिख देना साइड में, ये रीजन है, ठीक है, ये बगल में मल्टीप्लाई मत लिख देना। तो यहाँ से x equals to क्या मिलेगा, देखो v plus v naught, v minus v naught, a plus b, a minus b क्या होता है, a square minus b square upon two a. ये यहाँ आके मल्टीप्लाई जाएगा तो two a x equals to v square minus v naught square आ गया। तो ये वाला ज़्यादा ईजी है वैसे, ठीक है, ये वाला ज़्यादा ईजी है जो टेक्स्ट बुक में दिया हुआ है, क्लियर है। तो वो तीसरी इक्वेशन भी आ गई हमारी जो मैंने बताया था, ठीक है। अच्छा, अब मैं क्या कर रहा था, इसको एक और मेथड से कर सकते हैं, ठीक है, अगर एवरेज वेलोसिटी का झंझट नहीं करना है आपको तो, पर थोड़ा सा लंबा है, पर है वो भी इजी। फिर से डिस्प्लेसमेंट आपको पता है एरिया अंडर the curve होता है, है ना, किसका एरिया, ये वाला एरिया ना, है ना, यानी मैंने थोड़ी देर पहले बताया था ना कि area of O A B D है ना, ओ ए बी डी का एरिया। इस वाले इक्वेशन को लाने के लिए हमने वही किया था ना, area of O A B D किया था। तो हमने उस एरिया को कैसे फाइंड किया था, दो पार्ट्स में डिवाइड करके, एक ट्रायंगल और एक रेक्टेंगल। अगर मैं इस पूरे शेप को एक ही साथ लेके एरिया निकालूं तो मेरा काम हो जाएगा। तो area of O A B D को मैं लिख रहा हूँ area of trapezium O A B D. आपका ओ ए बी डी एक ट्रेपेजियम है, देखो कैसे, ये और ये पैरेलल है, एक लाइन मतलब एक पेयर पैरेलल है, बाकी दो वाले पैरेलल नहीं है ना, ये दोनों पैरेलल है और ये दोनों पैरेलल नहीं है। तो ये ट्रेपेजियम हुआ। ट्रेपेजियम के एरिया का फॉर्मूला क्या होता है, half of sum of parallel sides. तो सम ऑफ पैरेलल साइड्स मतलब ये दोनों पैरेलल है ना, तो पैरेलल साइड्स कौन सी है हमारी, ओ ए प्लस ये बी डी, ठीक है, दोनों पैरेलल साइड्स हमारी, into half into sum of parallel sides into height. Height मतलब दोनों पैरेलल लाइंस के बीच का डिस्टेंस, ठीक है, ये डिस्टेंस होता है। तो ये ऐसा है ना, ये ऐसा खड़ा कर दो ऐसा है, तो डिस्टेंस यही हो गया ना, ये बोलो ये बोलो एक ही बात है, यानी कि ओ डी, ठीक है, समझ में आया। तो हाफ ऑफ ओ ए आपका कितना है, O A O A V zero plus B D B D B D B D कहाँ है, बी डी जले बी डी कहाँ है, एरा वी माइनस जीरो है ना, पूरा वी माइनस जीरो हो जाएगा ना ये वाला, ये हो गया ना आपका पूरा बी डी, वी और ये जीरो, तो वी माइनस जीरो यानी कि वी। ओ डी कितना है भैया, O D O D O D O D ये रहा, टी है, है ना, ओके। तो फिर से वही करो, v plus we not लिख दो इसको थोड़ा ढंग से वापस आगे पीछे, टी की वैल्यू वन में से ले लेंगे अपन, जो मैंने वहां लिखी थी जैसा अभी पिछले वाले में करके बताया मैंने, तो हो जाएगा v minus V naught upon two, है ना, sorry A A A A A. तो फिर से वही हो गया, देखो v plus V naught v minus V naught, तो v square minus V naught square और नीचे two into A two A equals to x, x यहाँ जाके मल्टीप्लाई हो जाएगा तो आएगा two A x equals to v square minus V naught square. तो दोनों में क्या फायदे क्या नुकसान है भाई, देखो पिछला वाला जो एवरेज वेलोसिटी से मैंने करके बताया वो थोड़ा छोटा था, है ना, उसका वो फायदा था। इसका क्या फायदा है कि इसमें आपको एवरेज वेलोसिटी वाला याद करने की जरूरत नहीं है, आप फिर से एरिया ही निकाल लोगे। पहला तो आपको ये निकालना है, उसके बाद इसके लिए भी और इसके लिए भी, दोनों के लिए आपको ट्रायंगल इस, इस शेप का एरिया निकालना है ओ ए बी डी का। एक बार आप दो पार्ट्स करके यानी ट्रायंगल और रेक्टेंगल करके निकालोगे तो ये वाला मिलेगा, और अगर पूरा ट्रेपेजियम समझ के एरिया निकालोगे तो ये वाला मिल जाएगा। एक ही बात हो गया, है ना। तो इस तरह से अपन ये इक्वेशंस निकाल सकते हैं। चलो इसमें कुछ कुछ और चीजें देख लेते हैं अपन, खाली नाइन्थ स्टैंडर्ड जितना ही थोड़ी ना पढ़ेंगे, थोड़ा तो आगे पढ़ना पड़ेगा हमको। तो देखो तीन इक्वेशंस थी, एक था हमारा v equals to V naught plus A T, इसमें तो कुछ खास नहीं है, पर खास ये दो चीज़ों में देखनी पड़ेंगी कुछ एक्स्ट्रा चीज़ें अपन को, इस वाले में और ये वाले में।
क्या देखना है बता देता हूं। देखो ये जो आपने x लिया, ये x क्या है आपका? डिस्प्लेसमेंट है। क्या है? डिस्प्लेसमेंट है। आप अगर इस केस में आपने क्या माना पता है कि आपका जो पोजीशन था स्टार्टिंग का वो जीरो था, मतलब आपका ऑब्जेक्ट पहले ओरिजिन पे था फिर वो आगे पहुंचा। अब बोलोगे ओरिजिन तो ये रहा, आपने तो बताया था यहां से स्टार्ट किया है मोशन। अरे भाई ये वेलोसिटी की बात कर रहा हूं, वेलोसिटी टाइम ग्राफ है, इसमें थोड़े ना पोजीशन दिखाया है मैंने, समझ में आया? मतलब पोजीशन क्या ले रहे हो कि आपका ऑब्जेक्ट जहां से स्टार्ट कर रहा है मोशन उस जगह को आपने जीरो लिया था, ठीक है। अगर वो जगह जीरो नहीं होती, मान लो मेरे कहने का मतलब कि ये जगह है, यहाँ पर जीरो, ये टू, ये फोर, ये सिक्स, ऐसे, ठीक है, ये डिस्टेंस दिखा रहा हूं मैं, डिस्प्लेसमेंट दिखा रहा हूं, ठीक है। मेरा ऑब्जेक्ट अगर यहां से स्टार्ट कर रहा था मोशन, ठीक है, और यहां पहुंचा, ठीक है, तो मुझे ये डिस्प्लेसमेंट चाहिए तो मैंने एक्स लगा दिया, ये फॉर्मूला लगा लिया मैंने, ठीक है। लेकिन अगर मेरे ऑब्जेक्ट ने यहां से मोशन स्टार्ट किया था, ठीक है, यानी उसका इनिशियल जो कोऑर्डिनेट था वो जीरो नहीं था, ठीक है, स्टार्ट करने का जो मोशन का पोजीशन था उसका वो जीरो नहीं था, उसकी कुछ पोजीशन थी, तो उसको मैंने नाम दे दिया एक्स not, ठीक है, और यहां से वो यहां पहुंचा है फाइनल पोजीशन, उसको मैंने नाम दे दिया एक्स। समझ में आ रहा है? क्लियर है? देखो, if initial position of the object is x naught and its final position and its final position is x, initial position x naught और फाइनल पोजीशन x, जो कोऑर्डिनेट सिस्टम में दिखा रहे हैं, ठीक है, कोऑर्डिनेट एक्सिस के हिसाब से दिखा रहे हैं अपन, तो इनिशियल पोजीशन ये है हमारा और फाइनल पोजीशन ये है। तो उस केस में, ठीक है, ये जो डिस्प्लेसमेंट है ना, x क्या है? डिस्प्लेसमेंट है कि कितना डिस्प्लेसमेंट किया उसने, तो डिस्प्लेसमेंट आपको कैसे मिलता है? Final position minus initial position से मिलता है। तो x minus x naught equals to v naught t plus half a t square, ऐसे लिखोगे। मेरे कहने का मतलब ये वाली इक्वेशन कब यूज करोगे और ये वाली इक्वेशन कब यूज करोगे। अगर आपको क्वेश्चन में दिया है कि ऑब्जेक्ट ने इतना डिस्प्लेसमेंट किया या ऑब्जेक्ट का डिस्प्लेसमेंट फाइंड करो, तो उस केस में आप ये इक्वेशन यूज करोगे। अगर क्वेश्चन में ये दिया है कि पहले object x equals to three metre पर था, फिर object x equals to seven metre पर गया, ठीक है, उस केस में कैलकुलेशन करो तो x equals to three से x equals to seven गया, ठीक है, तो सेवन और ये थ्री, समझ में आया? ये final position minus initial position, तब ये वाले इक्वेशन यूज करोगे। समझ में आ रहा है? क्लियर है? यहां x का मतलब क्या हुआ? कोऑर्डिनेट बता रहा है, ठीक है, x naught initial coordinate, x final coordinate. ये x क्या बता रहा है? पूरा डिस्प्लेसमेंट बता रहा है, दोनों में फर्क है, समझ में आ रहा है ना?
क्लियर है? अच्छा, सिमिलरली वही वाला जो दूसरा वाला है ये, इसको भी अपन क्या लिख देंगे, ये एक्स यहाँ पर डिस्प्लेसमेंट के तौर पे यूज किया हुआ अपन ने। अगर कोऑर्डिनेट के हिसाब से जाएं अपन तो x माइनस एक्स not लिखेंगे, v square minus v naught square, ठीक है। यही दो इक्वेशन में फेर आएगा, बाकी ये तो ऐसे ही रहेगा। क्लियर है? तो कोऑर्डिनेट्स के फॉर्म में लिखना है तो ऐसे लिख दो, और अगर डिस्प्लेसमेंट के फॉर्म में लिखना है तो ऐसे ऐसे लिख दो। क्लियर है? समझ में आ गया पक्का? ओके। एक छोटा सा नन्ना सा मुन्ना सा एग्जाम्पल समझा दो इस वाले को और उस वाले को, ताकि आपको क्लियर हो जाए कॉन्सेप्ट। तो मान लो कि आपका ऑब्जेक्ट जो है उसने मोशन, ऐसा बोला है कि object starts motion, object starts motion from, uh, 3 metre from origin with a velocity of five ten metre per second, ठीक है, and acceleration produced in it, acceleration produced on it is 2 meter per second square for 5 seconds. Find its final position, ठीक है, इसका फाइनल पोजीशन पता करो। क्लियर है? अच्छा, तो कौन सा फॉर्मूला यूज करोगे आप? आपको डिस्प्लेसमेंट और कोऑर्डिनेट यही दिया हुआ है ना, बोला है कि पहले वो 3 मीटर पोजीशन पर था एक्स से, बोला है कि object starts motion from 3 metre from origin with the velocity of this and acceleration produced on it is this for 5 seconds, 5 second तक इतना एक्सेलरेशन लगा है। फाइंड इट्स फाइनल पोजीशन, उसका पोजीशन पता करो, ठीक है। तो यानी आपको क्या पता करना है, एक्स पता करना है, ठीक है। और ये क्या दिया हुआ है आपको, एक्स नॉट दिया हुआ है, समझे, एक्स नॉट आपको दिया हुआ है 3, आपको एक्स फाइंड करना है। क्लियर है? ओके, तो कौन सा फॉर्मूला यूज करोगे? आपके पास दो फॉर्मूले हैं, एक तो ये वाला two a x minus x naught equals to v square minus v naught square, और दूसरा वाला है x minus x naught equals to v naught t plus half a t square. तो इसके लिए तो आपको वी और we not दोनों चाहिए, फाइनल वेलोसिटी भी चाहिए, इनिशियल वेलोसिटी भी चाहिए, दोनों तो दी नहीं है आपको, सिर्फ इनिशियल वेलोसिटी दी हुई है। तो यानी कि आप अल्टीमेटली ये इक्वेशन यूज करोगे क्योंकि इसमें टी है और आपको टी दिया भी हुआ है, ठीक है। तो मैं ये यूज कर लेता हूँ, x minus x naught equals to v naught t plus half a t square, समझे। We not कितना है आपका, कहाँ गया, 10 था ना, 10। कितने टाइम के लिए बोला था, कितना टाइम चला ये, 5 second, plus half a, a कितना है आपका 2, टी कितना है फिर से 5, तो 5 का स्क्वायर, ये टू और टू तो उड़ा देते हैं अपन, ये कितना आएगा फिफ्टी, ये आएगा कितना ट्वेंटी फाइव, तो कितना आ गया सेवेंटी फाइव मीटर आया, एक्स माइनस एक्स not. ठीक है, समझ में आया? तो यहाँ से एक्स मिलेगा आपको कैसे, सेवेंटी फाइव में प्लस कर देंगे अपन एक्स not को। ठीक है, तो seventy five plus x naught की वैल्यू कितनी है आपकी थ्री ना, तो फाइनल पोजीशन होगा कितना सेवेंटी एट मीटर, यानी आपका ऑब्जेक्ट जो है वो ओरिजिन से अठहत्तर मीटर दूर तक पहुंचेगा। ठीक है, और जब आपने सिर्फ यहीं तक रखा था, ये जो निकाला था आपने एक्स माइनस एक्स not, ये क्या दे रहा है final position minus initial position, यानी कि डिस्प्लेसमेंट दे रहा है। ठीक है, डिस्प्लेसमेंट दे रहा है, तो यानी कि डिस्प्लेसमेंट हुआ है पचहत्तर मीटर का। आपका ऑब्जेक्ट पहले तीन मीटर पर था, पचहत्तर मीटर का डिस्प्लेसमेंट हो गया, ये सेवेंटी फाइव, ये थ्री था, पचहत्तर डिस्प्लेसमेंट हो गया, तो पहुंचा कहाँ सेवेंटी एट पर। क्लियर हुआ? कोऑर्डिनेट के हिसाब से ऐसा आया। और अगर मैं सिर्फ डिस्प्लेसमेंट के हिसाब से लिखूं, सिर्फ डिस्प्लेसमेंट के हिसाब से लिखूं, तो ये जो मिला है मेरे को डिस्प्लेसमेंट ही तो मिला है सेवेंटी फाइव मीटर। ठीक है, और वही कोऑर्डिनेट में लिखना था तो मैंने दोनों लिख दिया था, तो एक्स उधर शिफ्ट करके प्लस कर दिया तो कोऑर्डिनेट मिल गया। क्लियर है? तो यही फर्क है डिस्प्लेसमेंट और कोऑर्डिनेट वाले में, कोई अनोखा नहीं है यार। अगर डिस्प्लेसमेंट बोला है तो ये एक्स माइनस एक्स not की वैल्यू निकालनी है आपको, मतलब यही सॉल्व करना है। और अगर कोऑर्डिनेट भी पूछ दिया है तो ये एक्स not उधर जाके प्लस कर दो। ठीक है, या जो भी है जिसका जिस तरह का डेटा आएगा वो वैल्यूज पुटअप करके सॉल्व कर लेना। ठीक है, हो सकता है कि आपको फाइनल कोऑर्डिनेट दिया जाए, ठीक है, और इनमें से कुछ एक चीज पूछ ली जाए, ये सारी चीजों में से कोई एक चीज पूछ ली जाए। ठीक है, आपको फाइनल कोऑर्डिनेट दे दिया जाए, इनिशियल कोऑर्डिनेट भी दे दिया जाए, और इनमें से कितना वी टी ए है ना, तो इन तीन में से कोई दो चीज देंगे और तीसरी चीज पूछ लेंगे, ये हो सकता है। या हो सकता है कि आपको फाइनल कोऑर्डिनेट दिया जाएगा और ये सारी चीज़ें दी जाएंगी, इनिशियल कोऑर्डिनेट पता करना होगा, तो उस केस में आप कैसे निकालोगे, ये सबको सॉल्व करके इधर लाके माइनस करोगे तो और एक्स not को उधर ले लोगे तो एक्स not मिल जाएगा। थोड़ा इधर उधर हेरा फेरी करने आना चाहिए। ठीक है, तो यही होगा, कोई अनोखा नहीं है। वैसे आप आने वाले हैं एग्जाम्पल्स अपन करेंगे उसमें तो अच्छे से क्लियर पता चल जाएगा, टेंशन मत लो। तो बस आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। एक्चुअली मैं कैलकुलस वाला सोच रहा था किसी वीडियो में करवा दूं, लेकिन मुझे लगता है कि नहीं, वो कैलकुलस वाला टॉपिक करवाने से पहले मुझे थोड़ा सा बेसिक डिफरेंशिएशन और इंटीग्रेशन आपको समझा देना चाहिए जितना आपके काम का है, राइट। वैसे तो मैथ्स के टॉपिक्स हैं बट फिजिक्स में आ रहा है तो मैं सोच रहा हूँ कि थोड़ा सा उसके बारे में आपको आइडिया दे दूँ और फिर उसके बाद वो वाला कॉन्सेप्ट करवाऊँ। तो थोड़ा सा कर लो वेट, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए tata, bye bye, see you and जय हिंद।